तो iPhone 8 प्लस 2017 का एक फ़ोन है और 2017 से अभी चल रहा है 2022, तो पाँच साल यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और अगर कोई पाँच साल से क्या, कोई अगर दो साल से भी इस फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे डेफिनेटली बैटरी हेल्थ जो होगा वो आपका काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो गया होगा। और यहाँ पे अगर आपका बैटरी हेल्थ लगभग 80 परसेंट से नीचे चला गया है तो उस समय आपको उस तरह का बैटरी बैकअप नहीं मिलेगा जिस तरह से आपको पहले मिल रहा था। या तो बहुत लोग अगर लेने का भी सोच रहे हैं second hand फ़ोन में या तो रिफर्बिश फ़ोन में, तो आपको बैटरी हेल्थ अभी फ़िलहाल 85 या तो उससे नीचे ही मिलेगा। और यहाँ पे बहुत कम चांसेस है कि आपको 100 परसेंट बैटरी हेल्थ मिले। और अगर आपको 100 परसेंट बैटरी हेल्थ मिल भी जाता है तो वहाँ पे भी कोई श्योरिटी नहीं है कि वहाँ पे जो आपका बैटरी रिप्लेसमेंट हुआ होगा वो ओरिजिनल हुआ होगा या डुप्लीकेट हुआ होगा। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 2022 में अगर आप iPhone 8 प्लस का बैटरी रिप्लेसमेंट कराओगे ऑफिशियली, यहाँ पे एप्पल ऑथोराइज सर्विस सेंटर से अगर आप बैटरी रिप्लेसमेंट करोगे, ओरिजिनल बैटरी रिप्लेसमेंट करोगे, तो आपको कितना खर्चा पड़ेगा। और जिस प्रोसेस से मैं आप लोगों को दिखाऊंगा सेम प्रोसेस यूज करके आप किसी भी फोन का यहाँ पे पता लगा सकते हैं कि बैटरी रिप्लेसमेंट में कितना खर्चा आएगा। और ये कोई ऐसे वैसे प्राइस नहीं होगा, लोकल प्राइस नहीं होगा, ये ऑफिशियल प्राइस होगा। तो चलिए वीडियो में देखते हैं कि किस तरह से आप किसी भी आईफोन्स का ओरिजिनल बैटरी रिप्लेसमेंट होने में कितना खर्चा पड़ेगा वो आप किस तरह से देख सकते हो। तो चलिए मेरे लैपटॉप स्क्रीन की तरफ मैं आपको लेके चलता हूं। मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी एप्पल का ऑफिशियल जो वेबसाइट है एप्पल डॉट कॉम उसको खोल लिया हूँ। और यहाँ पे जैसे आप खोल लोगे इसका यूजर इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखेगा। और ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है एप्पल का। यहाँ पे जाना है और आपको सपोर्ट पे क्लिक करना है। नीचे यहाँ पे आपका जो भी प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। हो सकता है iphone हो, हो सकता है मैक हो, आईपैड हो। तो यहाँ पे हमारे पास है iphone, तो यहाँ पे हम लोग iphone सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही यहाँ पे iphone सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे आपको ढेरों ऑप्शन मिलेगा जिनमें से आपको सर्विस एंड रिपेयर ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आपको यहाँ पे गेट सर्विस का ऑप्शन मिल रहा है, इसको आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको छह सात ऑप्शन मिलेगा जिसमें से यहाँ पे हम लोग रिपेयर एंड फिजिकल डैमेज को क्लिक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। अगर आपका स्क्रीन क्रैक हो गया है तो क्रैक स्क्रीन करना है, बैटरी सर्विस है तो बैटरी सर्विस को क्लिक करना है। और यहाँ पे जितने भी सारे ऑप्शन है उसको आप क्लिक कर सकते हो जो भी आपका प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हम लोग बैटरी का प्राइस जानने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग बैटरी सर्विस को क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से हम लोग कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम लोग फाइंड लोकेशन पे क्लिक करेंगे। तो इस वेबसाइट से आपको जो भी यहाँ पे आपका एप्पल आईडी है उसको साइन इन करके रखना है और सेम एप्पल आईडी पे आपका फ़ोन भी यहाँ पे साइन इन होना चाहिए, तभी आप इस चीज़ को देख सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वेबसाइट पे मेरा ऑलरेडी एप्पल आईडी लॉगिन है, यहाँ पे साइड में दिख रहा होगा।
और सेम एप्पल आईडी मैंने अपने फ़ोन पे भी लॉगिन करके रखा है। तो अभी फिलहाल आप लोग देख सकते हो मैं एक ही एप्पल आईडी से यहाँ पे दो फ़ोन चला रहा हूँ, iphone 12 और iphone 8 प्लस। तो iphone 8 प्लस का अगर आपको देखना है तो यहाँ से जाके हम लोग iphone 8 प्लस को क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एप्पल के जो ऑफिशियल यहाँ पे सर्विस सेंटर है उसका लिस्ट आ जाएगा और यहाँ पे फिलहाल ये भुवनेश्वर लोकेशन सिलेक्ट हुआ है। आपका जो भी यहाँ पे नियरेस्ट लोकेशन है आप यहीं से सिलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग यहाँ पे क्लिक कर लेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आप जो भी आपका लोकेलिटी है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने यहाँ पे कलकत्ता वेस्ट बंगाल चूज कर लिया और यहाँ से चूज लोकेशन कर देना है। तब आपको एग्जैक्ट आइडिया लगेगा कि आपके नियरेस्ट लोकेशन पे जो सर्विस सेंटर होगा उसमें आपको कितना प्राइस पे करना पड़ेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक सर्विस सेंटर यहाँ पे खुल के आ चुका है और यहाँ पे अवेलेबल दिखा रहा है टुडे 1 पीएम। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो F one info solution service limited और ये एप्पल का ऑफिशियल सर्विस सेंटर है क्योंकि ये आपको वेबसाइट से ही मिल रहा है, ये कहीं और से नहीं मिल रहा है। और यहाँ पे आपको शो कर रहा है एस्टिमेटेड कॉस्ट तीन हजार पाँच सौ रुपया। तो यहाँ पे आपको तीन हजार पाँच सौ रुपया लगेगा अगर आप ऑफिशियली ओरिजिनल बैटरी को रिप्लेसमेंट करते हो तो। बाकी यहाँ पे और कुछ सर्विस सेंटर में आप लोग प्राइस देखो पाँच हजार तीन सौ रुपया है, इसमें भी पाँच हजार तीन सौ रुपया है, यहाँ पे तीन हजार छः सौ रुपया है, यहाँ पे तीन हजार पाँच सौ रुपया है। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सर्विस सेंटर में अलग अलग चार्ज लिया जाता है डिपेंडिंग अपन सर्विस की कितना जल्दी करके देगा वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि इसका जो प्राइस है iphone 8 का अगर आप बैटरी रिप्लेसमेंट कराओगे तो आपको तीन हजार पाँच सौ रुपया लगेगा और ये ऑफिशियल प्राइस है including all type of taxes. तो ये था इस वीडियो में, बाकी आप खुद भी चेक कर सकते हो जो भी आपका यहाँ पे फोन है सेम प्रोसेस फॉलो करके आप लोग देख सकते हो। बाकी और कुछ फोन का यहाँ पे मैं ऑलरेडी वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूँ कि बैटरी स्क्रीन में क्या-क्या यहाँ पे प्राइस पे करना पड़ेगा, तो सारे वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हो। तो ये था कंप्लीट वीडियो, आशा करता हूँ इन्फॉर्मेटिव था। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव था तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल में ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.